सब्सक्राइब करें explore four you को और बेल आइकन को क्लिक करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? हर व्यक्ति किसी न किसी कार्य के लिए कंप्यूटर का प्रयोग प्रतिदिन करता ही है, पर क्या आप जानते हैं कंप्यूटर से जुड़ी कुछ अमेजिंग ट्रिक्स? मैं हूं E four you और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top five computer tricks. So let's explore for you. पहला है YouTube pause, play, forward, backward with J K L. Normally आप Youtube को पॉज, play, बैकवर्ड और फॉरवर्ड करने के लिए अपने माउस का ही प्रयोग करते होंगे, पर आप play, बैकवर्ड, फॉरवर्ड को करने के लिए जे के एल का भी यूज़ कर सकते हैं। जब आप अपने कीबोर्ड से के बटन को प्रेस करेंगे, जैसे ही आप के बटन को प्रेस करेंगे वीडियो पॉज हो जाएगा और वापस के प्रेस करते ही वीडियो प्ले हो जाएगा। एल प्रेस करते ही वीडियो दस सेकंड फॉरवर्ड हो जाएगा और जे प्रेस करते ही वीडियो दस सेकंड बैकवर्ड हो जाएगा। क्या आप ये ट्रिक जानते थे? मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। सेकंड है folder that can't be created. आप कंप्यूटर में किसी भी नाम का फोल्डर बना के उसको सेव कर सकते हैं, पर आप किसी भी कंप्यूटर में ये नाम के फोल्डर सेव नहीं कर सकते। C O N, N U L, P R N, A U X, आप किसी को भी चैलेंज कर सकते हैं इस नाम का फोल्डर बनाने के लिए। वो नाम जिनसे फोल्डर नहीं बन सकते उसकी लिस्ट काफ़ी लंबी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चेक कर सकते हैं। थर्ड है hide folder name and folder. Folder के नेम को हाइड करने के लिए आप फोल्डर का नेम को रीनेम करें, ऑल्ट प्रेस करके point two double five press कर दें। देखिए फोल्डर का नेम हाइड हो चुका है। अब इस फोल्डर को आप हिडन करने के लिए इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाइए, कस्टमाइजेशन के टैब में जाकर आइकन चेंज कर दीजिए। इन आइकन्स में से जो ब्लैंक आइकन होगा आप उसको सिलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए। आप देखेंगे फोल्डर भी हाइड हो चुका है और नाम है नहीं। यहाँ पर आप कर्सर रखेंगे तो आपको फोल्डर शो करेगा, बट फोल्डर आपको ऐसे नहीं दिखेगा। देखेंगे ये फोल्डर आपको दिख रहा है लेकिन दूसरा फोल्डर आपको शो नहीं कर रहा। इस तरह आप अपने फोल्डर को प्राइवेटली सिक्योर कर सकते हैं। फोर्थ है make your computer speak. Friends, क्या आप जानते हैं कि आपका कंप्यूटर मेल है या फीमेल? अगर नहीं तो आप एक काम करो, ये सॉफ्टवेयर बना लो और इसमें आप कुछ टाइप करो।
Hello.
आप जो भी इसमें टाइप करेंगे आपका कंप्यूटर उसे नरेट करेगा और उस वॉइस से आप पता लगा सकते हैं कि आपका कंप्यूटर मेल है या फीमेल।
How are you?
और अगर आप इस सॉफ्टवेयर को बनाना चाहते हैं तो मैंने कोड डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जस्ट उसको कॉपी करके एक नोटपैड की फाइल बनाएं और उसमें उसको पेस्ट कर दें और इसको सेव कर दीजिए speaking software dot V B S. याद रहे इसका एक्सटेंशन वी बी एस होना चाहिए। और लीजिए, बन गया आपका वॉइस नरेटिंग सॉफ्टवेयर। आप इसमें जो भी टाइप करेंगे वो आपको नरेट करेगा।
What are you doing?
Fifth है टैब रीओपन। बहुत बार ऐसा होता है कि हम गूगल क्रोम के मल्टीपल टैब्स को ओपन करके अपना काम करते हैं और गलती से एक टैब क्लोज हो जाता है और इतने सारे टैब्स में से कोई टैब अगर क्लोज हो जाए तो हम उसे हिस्ट्री में जाके सर्च करते हैं। इस ट्रिक से आप डायरेक्टली अपने क्लोज टैब को ओपन कर सकते हैं। अगर गलती से कोई टैब क्लोज हो जाए तो आप कीबोर्ड के कंट्रोल और शिफ्ट को होल्ड करके टी बटन प्रेस करो और आपका क्लोज टैब मैजिकली फिर से ओपन हो जाएगा। है ना ये कमाल का ट्रिक। तो फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको ये कुछ कंप्यूटर के मज़ेदार ट्रिक्स? I hope आपको मज़ा तो आया ही होगा। वैसे आपको कौन सा ट्रिक सबसे बेस्ट लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद।